Hi, welcome to my channel. इस वीडियो में सॉल्व करेंगे क्वेश्चन नंबर फोर। ध्यान दीजिएगा, draw a rough figure of a quadrilateral that is not a parallelogram but has exactly two opposite angles of equal measure. मतलब कि एक ऐसा parallelogram ड्रा करना है, एक्चुअली वो parallelogram नहीं होना चाहिए, मतलब कि कुछ प्रॉपर्टीज जो है parallelogram की उसे मैच नहीं करना चाहिए। मतलब जैसे कि, अ, साइड्स अपोजिट साइड्स इक्वल नहीं होना चाहिए, या फिर कोई भी ऐसा मतलब कर दीजिए, लेकिन ऐसा होना चाहिए कि exactly two opposite angles equal measure होनी चाहिए। तो ऐसा कौन सा quadrilateral होगा, तो मैं यहाँ पर बना रहा हूँ, एक देखता हूँ क्या होगा। तो ध्यान दीजिएगा, यदि मैं, यदि मैं, अ, एक साइड ले लूँ पहले और एक और साइड ले लूँ यहाँ से, तो मैं चाहता हूँ कि इतना ही एंगल बने दूसरी साइड भी, तो बस मैं क्या करूँगा कि इस साइड को थोड़ा सा इंक्रीज कर दूंगा, ठीक है। मतलब कि फाइनली मैं क्या कर रहा हूँ, एक काइट बना रहा हूँ, ठीक है। तो देखिए इसके अपोजिट एंगल्स ये दोनों जो हैं बिल्कुल डेफिनेटली ये इक्वल होंगे। एक काइट में क्या होता है कि अपोजिट एंगल्स इक्वल हो जाते हैं, ठीक है। तो, अ, ये दो angles, two opposite angles, exactly two opposite angles हमें मिल जाते हैं, ये वाले और ये वाले। और लेकिन ये जरूरी नहीं है कि ये दोनों भी इक्वल हों, लेकिन ये दोनों जरूर डेफिनेटली इक्वल हो जाते हैं। तो जैसे कि ये और ये दोनों, अ, जरूरी नहीं है कि होंगे इक्वल, ठीक है, लेकिन दो मिल जाते हैं आपको। तो इसीलिए काइट का एग्जांपल आप ड्रा कर सकते हैं यहाँ से, ठीक है, फोर्थ वाले क्वेश्चन में। तो इसमें आप एक काइट बना सकते हैं, और काइट के कई सारे वेराइटीज़ हैं, वो सारे में से कोई भी बना सकते हैं। मतलब केवल करना क्या है कि आपको दो साइड्स, दो एडजेसेंट साइड्स इक्वल लेंथ के बनाने हैं, और जो अदर टू एडजेसेंट साइड्स हैं ये दोनों, इनको भी इक्वल लेंथ का बनाना है। उसके बाद से आपको बिल्कुल ही लगेगा कि ये अपोजिट साइड्स क्या है, इक्वल नहीं है, और जब इक्वल नहीं है तो parallelogram नहीं हो सकता। जैसे कि ये साइड, यहाँ पर जो ये साइड है वो इस साइड के पैरेलल भी नहीं है और इक्वल भी नहीं है, इसीलिए क्या है, parallelogram नहीं है। या फिर ये वाली साइड भी, ये वाली साइड जो है इस वाली साइड के ना पैरेलल है ना इक्वल है, सारे अलग-अलग लेंथ के हैं। या ये दोनों जो हैं ये दोनों इक्वल हैं, राइट। तो हम यहाँ पर इसको एक करें सही रहेगा, राइट, और इसको हम दो करें तो और बेहतर रहेगा। इसको हमें दो कर देना चाहिए, राइट, ओके। तो ये दोनों बराबर हैं और ये दोनों बराबर हैं, तो अपोजिट साइड जो है नहीं है इक्वल, ओके। तो इसमें कुछ मतलब कुछ बड़ा नहीं है, तो बस इतना ही। एक काइट बना दीजिए, इसमें दो एंगल्स जरूर डेफिनेटली जो है इक्वल हो जाएंगे, मतलब कि ये वाला एंगल और ये एंगल ये डेफिनेटली इक्वल होगा। Okay, thank you so much for watching.